एक रोज का है किसा दर्या के किनारे एक रोज का है किसा दर्या के किनारे संतों का बहां जम घट बहां तुलती पधारे संतों का जहां जम घट बहां तुलसी पधारे बाबा तुलसी ने कहा संत महत्माओं से कि आज हमारे स्री राम आएंगे संत कहने लगे और महत्मा कहने लगे कि स्री राम क्या आएंगे राम जी का बास तो यहां हो चुका है त्रेता युग में बारे वर्सों तक रहे बाबा तुलसी दाशी कहने लगे कि नहीं आज हमारे राम प्रत्यक्ष रूप में आएंगे हमारे पास आएंगे इतना मुझे विश्वास तुलसी ने कहा आज यहां राम आएंगे तुलसी ने कहा आज यहां राम आएंगे चंदन को घिसके हम उनके माधे लगाएंगे यहां देखें आप क्या होता है भगवान स्री राम की प्रतिक्ष में बाबा तुलसी चंदन घिसने लगे दोनों हापों से चंदन एक पथर पर घिसने लगे तो हुआ क्या चंदन को घिसके खिसके उन्हें नीज आ गई चंदन को घिस्ते घिस्ते उन्हें नीद आ गई और नीद के ही शात में बेहोसी छा गई एशि भग्वान राम की आने की पृतिक्षा में बाबा गो स्री राम भक्तों के मन की बात को जानने वाले भक्तों के मन की एक्षा पूर्ती करने वाले गई और चंदन लगाए लेकिन बाबा गोश्वामी जी ओस समय राम प्रेम में मगन हैं प्रहु चंदन लगा कर चंदन लगाया भगवान राम ने और चंदन लगा के चल दिये इतने में जब गोश्वामी जी के नेत्र खुले तुलसी दाशी महराज के नेत्र खुले और उनने देखा कि ये मेरा चंदन तो कोई और लगा गया है यहां तो चंदन है ही नहीं अब गोश्वामी जी पूजपाद गोश्वामी तुलसी दाशी महराज अपने और साथियों और संत महत्माओं से पूछने लगी तुलसी ने पूछा यहां अभी आया था कौन लोगों ने कहा तुलसी तुम्हें हो गया है क्या लोगों ने कहा तुलसी तुम्हें हो गया है क्या एक नोजवान आया चंदन लगा गया एक नोजवान आया चंदन लगा गया एक नोजवान आया चंदन लगा गया एक नोजवान आया चंदन लगा गया